Hare Krishna. भागवतम में वर्णित कई शुद्ध भक्तों में से एक महारानी kunti द्वारा की गई प्रार्थनाएं भागवतम की पहली विस्तारित प्रार्थनाएं हैं, जिनमें भगवान श्री कृष्ण की दिव्यता व मधुरता की अत्यंत सुंदर झलक देखने को मिलती है। हजारों वर्षों से ऋषियों तथा दार्शनिकों द्वारा इनका श्रवण, वाचन एवं गायन होता आया है। दार्शनिक, धार्मिक एवं साहित्य की दृष्टि से उत्कृष्ट रचना मानी जाने वाली इन प्रार्थनाओं को हमारे समक्ष प्रस्तुत करेंगे श्रीमान रूप विलास प्रभु जी। हमारे वक्ता श्रीमान रूप विलास प्रभु जी मुंबई विश्वविद्यालय के नरसी मोनजी कॉलेज से कॉमर्स के ग्रेजुएट हैं, जिसके उपरांत वे अपने पिता का व्यवसाय संभाल रहे हैं। सन उन्नीस सौ सत्तानवे में ISKCON के संपर्क में आने के बाद 2002 में प्रभु जी आधिकारिक रूप से दीक्षित हुए। सन 2007 में भक्ति शास्त्री की डिग्री प्राप्त करने के बाद 2010 से वे ISKCON जुहू में भक्ति शास्त्री के अध्यापक के रूप में अपनी सेवाएं प्रदान कर रहे हैं। वह इसके साथ साथ वे भगवद गीता पर सेमिनार तथा गृहस्थ भक्तों के आध्यात्मिक जीवन में विकास हेतु उन्हें परामर्श भी प्रदान करते हैं। तो आइए श्रवण करते हैं kunti महारानी के शब्द ज्ञान से सने दैवी प्रेम को दर्शाती इन प्रार्थनाओं को श्रीमान रूप विलास प्रभु जी के मुखारविंद से। धन्यवाद। Hare Krishna.
Hare Krishna. आप सभी दर्शकों का आज के सत्संग में हार्दिक स्वागत है। तो आज हम उसी श्लोक पर फिर चर्चा करेंगे और जो आखिरी शब्द है इस श्लोक का, अकिंचन गोचर, उस पर थोड़ा विस्तार करने का प्रयास करेंगे। तो श्लोक दोहराते हैं हम। जन्म ऐश्वर्य श्रुति श्री भी एधमान मध पुमान नैव हत्यभिधातुं वै त्वम अकिंचन गोचरम। तो जैसे पहले के सत्र में हम जान चुके हैं कि ये चार वस्तु जीव को आध्यात्मिक प्रगति में बहुत बाधा कारक है। ऊंचा जन्म, ऐश्वर्य, श्रुति और श्री।
और इससे मद बढ़ता है और ये मद भगवान की भक्ति में बाधा होती है। लेकिन यहाँ पे kunti माता बताती है कि वास्तव में आपको कौन जान पा सकता है और वास्तव में आपको कौन संबोधित कर सकता है सच्चे हृदय से। तो यहाँ पे kunti माता बताती है वो है अकिंचन गोचरम। तो ये अकिंचन का शब्द का अर्थ क्या है? तात्पर्य शब्द का अर्थ है जिसके पास कोई भी भौतिक संपत्ति नहीं है। और गोचरम का अर्थ है कि जैसे गाया चरण करती है वैसे ही उसका मन भगवान के और चरते रहता है, भगवान की ओर लगे रहता है। अकिंचन। तो कितने सारे वो कौन से कौन से भक्त है उनकी हम चर्चा करने चाहेंगे। प्रभुपाद तात्पर्य में बताते हैं कि वास्तव में भक्त जो भौतिक संपत्ति छोड़ता है या कोई भी छोड़ता है वो कुछ ऊपर की वस्तु को पाने के लिए छोड़ता है। प्रभुपाद तात्पर्य में बताते हैं कि बच्चा जब पढ़ाई करता है तो अपना खेल को छोड़ देता है। क्यों? क्योंकि वो कुछ ऊंचा पाना चाहता है। उसी तरह भक्त जो अकिंचन बनता है या अकिंचन कहा जाता है वो भौतिक वस्तुओं से अपना लगाव छोड़ देता है, क्योंकि अभी उसका लगाव उससे ऊंची विशेष वस्तु में जो है वो है, लग जाती है, वो है भगवान, भगवान के कार्यों में। क्योंकि वो जान जाता है कि मैं वास्तव में ये शरीर नहीं हूं, मैं हूं आत्मा, और आत्मा का जो कार्य है वो भगवान की सेवा करना है और भगवान से प्रेम करना है। और इस कारण में जो भी कुछ भगवान को प्रसन्न करने के लिए किया जाता है, कहते हैं कि आनुकूल्यस्य संकल्प प्रतिकूलस्य वर्जनम। जो भी वस्तु भगवान के भक्ति में अनुकूल हमारी भक्ति को बढ़ाती है उस चीज को वो ग्रहण करता है, और जो भक्ति में बाधा है उस चीज को वो छोड़ देता है। प्रभुपाद हमको समझाते हैं कि हमें जो छोड़ना है वो है नशा, जुआ, परस्त्रीगमन, मांस भक्षण, ये चार वस्तुओं को छोड़ना है। ईर्ष्या, मान, ये आसुरी वृत्तियों को छोड़ना है। और हमारे जीवन में हमें क्या लाना है? हमें ये अनुकूल वस्तुओं को सुबह जल्दी से जल्दी उठना है, मंगला आरती करना है, जप करना है, नरसिंह प्रणाम करना है, भागवत का श्रवण करना है, भगवान को लगाया हुआ भोग ही खाना है। और ये जो भी आप धन अर्जन करते हो उसका हिस्सा भगवान के कार्य में लगना है। इस तरह से जो भी वस्तु अनुकूल है उसको हमें हमारे जीवन में ग्रहण करना है और जो प्रतिकूल है उसको हमें छोड़ना है। तब जाके हम, तो ये क्यों करता है जीव? क्योंकि वो जानता है कि मुझे अभी जो जीवन जीना है वो अकर्मिक जीवन जीना है। मुझे ना तो कोई कर्म करना है ना तो कोई विकर्म करना है। क्योंकि अच्छे कर्म करने से अगर मुझे मुझे सदगति होगी, मैं स्वर्ग जाऊंगा। लेकिन भगवान भगवत गीता के नौवें अध्याय में बताते हैं, क्षीणे पुण्य मर्त्य लोकम विशंति ऐ त्रिधर्मानुप्रपन्ना, कि भाई ये तीनों धर्मों का पालन करके ज्यादा से ज्यादा स्वर्ग लोकम विशालम, विशाल स्वर्ग लोक का भोग करोगे, लेकिन क्षीण पुण्य, पुण्य जैसे क्षीण हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, आपका क्या होगा? आप फिर से मृत्युलोक में आ जाओगे। विकर्म करोगे तो भगवान बोलते काम क्रोध और लोभ जब आप करते हो तो ये तीन द्वार है नर्क के, हाईवे है, आप नर्क में जाओगे, वहां भी सजा भोग के जब वो सजा थोड़ी कम हो जाती है फिर आप इस लोक में आ जाओगे। लेकिन जो अकिंचन भक्त बनना चाहता है या जो अकिंचन भक्त है वो वास्तव में जानता है कि ये संपत्ति मेरी नहीं है कुछ भी, ये संपूर्ण संपत्ति भगवान की है और इसको मेरे को भगवान के कार्य में वापरना है। और इस कारण से वो आसक्ति भौतिक वस्तुओं से छोड़ देता है, मिलती है तो उसका उपयोग करता है। और हमारे परंपरा में बहुत सारे प्रमाण भरे हुए हैं अकिंचन भक्तों का। माधवेंद्र पुरी है जो कभी भी अकिंचन याचक थे और उनकी ही वो विग्रह है जिसे आज कहते हैं गोपाल जी या श्रीनाथ जी जी, जो विग्रह है उनकी ही है, जो उन्होंने दिए थे, जो उनकी कथा आती है कि कैसे भगवान को माधवेंद्र पुरी जैसे ही परिक्रमा कर रहे थे गोवर्धन की, उनकी एक वृत्ति थी, वो बिना मांगे जो मिल जाता था उसे स्वीकार करते थे। अच्छा, अयाचिका वृत्ति थी, वो कभी मांगते नहीं थे, जो भगवान भेजते हुए उसको ले लेते थे।
एक दिन भगवान को अपनी लीला करनी थी, गोवर्धन परिक्रमा कर रहे थे और इनको कुछ भी मिला नहीं था उस दिन। भगवान स्वयं बाल रूप लेके, दूध लेके उनके पास आए और उनको दूध दे दिया। दूध पीने के बाद माधवेंद्रपुरी विचार करने, ओ इतना सुंदर बालक कहाँ गया? और फिर गांव में गए, अन्य और गांव में देखा तो कहीं ऐसा ना बालक ही नहीं था। फिर विचार करने लगे तो कौन था, कौन था, और वहां सो गए। तब रात में स्वप्न में भगवान आए, बोले मैं यहाँ पे हूँ, इसके अंदर ये जगह के नीचे हूँ, आप मुझे निकालो, मुझे मेरी मुझे मैं जल रहा हूँ और मैं इधर हूँ, आप जिस बालक में मैं इधर इधर रूप में रह रहा हूँ। तब माधवेंद्रपुरी गांव में गए और सभी बूढ़े बुजुर्गों को कहा कि यहाँ पे भगवान मेरे स्वप्न में आए हैं और यहाँ पे विग्रह है, आप उसे निकालो। तब वो अन्य और गांव में से भगवान को निकाले, विग्रह को निकाले, श्रीनाथ जी के विग्रह, और वहीं पर माधवेंद्रपुरी ने स्थापना की। और कहते हैं कि एक साल तक छप्पन भोग और उनका अभिषेक होते रहा, एक साल तक। कैसे हुआ? क्योंकि पहले दिन जिस गांव के थे उन्होंने अभिषेक और फेस्टिवल रखा, तो जैसे दूसरे गांव को मालूम पड़ा कि भगवान यहाँ प्रकट हुए हैं गोवर्धन जी पे, तो दूसरे गांव ने बोला कि हम करेंगे। तो ऐसे आजू बाजू वाले सभी गांव में बात फैली और एक साल तक भगवान का प्रागट्य उत्सव हुआ। तो अयाचिका वृत्ति के कारण माधवेंद्रपुरी कभी नहीं मांगते थे, भगवान वहाँ पे उनको विग्रह के रूप में मिले और सेवा करी। और उनकी कथा आती है बहुत सुंदर कि भगवान ने कैसे उनको चंदन लेने भेजा और चंदन फिर उन्होंने आ, आ, गोपीनाथ विग्रह को चढ़ा दिया। खीर चोरा गोपीनाथ, खीर चोरा गोपीनाथ में जब माधवेंद्रपुरी गए और माधवेंद्रपुरी देखे कि मेरे को ये बहुत सुंदर विग्रह भगवान को लगा रहे हैं, खीर लगा रहे, मुझे भी ये खीर अगर मिल जावे तो मैं मेरे गोपाल जी के लिए बनाऊं। लेकिन उनके मन में ये विचार आ गया कि भगवान के खाए बिना मैंने कैसे विचार कर लिया, और अपने मन में ग्लानि करने लग गए और एक बाजू बैठ गए। तब भगवान ने एक खीर का हंडा चुरा के पीछे रख लिया। रात को बारह बजे जब मंदिर बंद हो गया, भगवान खीर चोरा गोपीनाथ ब्राह्मण के स्वप्न में आए कि मेरा भक्त आया है, उसने कुछ खाया नहीं है, उसका नाम है माधवेंद्रपुरी और अयाचिका है और उसके लिए मैंने खीर चुरा के रखा है। ब्राह्मण जो था, पुजारी था, वो हैरान हो गया कि हमने तो सब खीर बांट दिया है, ये खीर कहाँ से आया?
तो बोला शायद स्वप्न देख रहा हूं। तो भी उसने खोला और भगवान के पीछे खीर रखा था। आश्चर्यचकित हो गया कि भगवान ने खीर चुराया। तो अगर खीर चुराया है तो भक्त माधवेंद्रपुरी भी होगा। वो हंडा लेके पुजारी पूरे बाजार में चिल्लाने लगा, माधवेंद्रपुरी आप कहाँ हो, माधवेंद्रपुरी आप कहाँ हो। माधवेंद्रपुरी झाड़ के नीचे सो रहे थे, विश्राम कर रहे थे, कुछ खाया नहीं था। तब तो सोचा कि शायद किसी और को बुला रहा है, फिर भी नहीं आ रहा। फिर बोले आप किसको ढूंढ रहे हैं? बोलते माधवेंद्रपुरी। बोलते मैं भी माधवेंद्रपुरी हूँ, लेकिन बोलते आपके लिए खीर चुराया है भगवान ने। ये सुनते ही माधवेंद्रपुरी एकदम विफल हो गए, भाव विफल हो गए, ऐसे कैसे? माधवेंद्रपुरी ने खीर तो खाई, लेकिन वो मटका भी तोड़ तोड़ के चूर चूर करके, क्योंकि भगवान के हाथ लगे थे ना, इसलिए उन्होंने वो चूर चूर के खा ली। दूसरे दिन माधवेंद्रपुरी वो गांव छोड़ के चले गए, क्योंकि उनको कोई मान सम्मान की इच्छा नहीं थी। आते समय जो चंदन लाए थे भगवान के लिए, गोपाल जी बहुत भारी था, उठा के लेके आ रहे थे। खीर चोरा गोपीनाथ ने बोला आप इधर ही मुझे चंदन दे दो। तो ऐसे अयाचिका भक्त की वास्तविक संपत्ति भगवान रहती है और भगवान उनका पालन करते हैं। हमारे षड गोस्वामी, रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, रघुनाथ भट्ट, रघुनाथ दास गोस्वामी, रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी मिनिस्टर थे, बंगाल के राज्य में मंत्री थे, और चैतन्य महाप्रभु को प्रसन्न करने के लिए, भगवान को प्रसन्न करने के लिए उन्होंने पूरा पूरा सब कुछ दे दिया। उनकी जितनी संपत्ति थी उन्होंने 50% संपत्ति को बांट दिया दान करके। 25% जो संपत्ति था वो अपने रिलेटिव्स को दे दिए, अपने सगे, सगे संबंधी को दे दी, और 25% वो उन्होंने सुरक्षित रखा था इमरजेंसी के लिए। और जब सनातन गोस्वामी और रूप गोस्वामी को पकड़ा गया था, जेल के अंदर रखा गया था, तो उन्होंने वो 25% उस जेलर को दे दिया और अपनी छुड़ा लिए, अपनी जान छुड़ा के भाग गए वृंदावन के लिए। रघुनाथ दास गोस्वामी जो थे वो बड़े जमींदार के पुत्र थे। कहते उनके पिता की आवक उस समय 1 लाख स्वर्ण मुद्रा थी।
जो आज के करोड़ों पतियों से भी ज्यादा थी। और वो एक के एक लौते पुत्र थे, मगर भगवान के पार्षद होने के कारण भक्ति उनमें कूट कूट के भरी थी, इसलिए उनका भौतिक वस्तु के प्रति कोई भी आकर्षण नहीं था। और वो भाग गए। दो बार वो चैतन्य महाप्रभु गए, चैतन्य महाप्रभु बोले कि आप अभी घर में रहो, लेकिन उस उस तरह से रहो जैसे किसी और पर स्त्री के पर, पर पुरुष के प्रति कोई स्त्री का आकर्षण रहता है तो वो उसी घर में बहुत अच्छी तरह से काम करती है, वैसे आपका मन मुझ में रखो लेकिन घर में रहो। लेकिन बहुत दिनों तक चलते रहा। फिर चैतन्य महाप्रभु से पूछा और कहा कि आप अभी, और वो भाग गए, भाग गए घर से। 21 दिन तक भागते भागते फिर आए जगन्नाथपुरी में, भगवान चैतन्य महाप्रभु के शरण में आए। और जब चैतन्य महाप्रभु के शरण में आए तो सबसे पहले वो इतने, तब उनके पिता को भी मालूम पड़ा, तो उन्होंने कुछ व्यवस्था करना चाहा कि मेरा लड़का, लेकिन उनको ऐसा लगा कि मैं मेरे पिता के वस्तुओं के ऊपर रह के भक्ति क्यों करूं, तो भक्ति तो नहीं हो पाएगी। तो उन्होंने सिंह द्वार पर भिक्षा मांगने शुरू कर दी। अभी भिक्षा मांगते मांगते क्या हो गया कि उनका मन हमेशा भिक्षा में लगा रहा कि ये आदमी आके भिक्षा देगा, तो उन्होंने भिक्षा भी छोड़ दी। तो फिर अपना गुजरान कैसे करते थे? वो क्या था कि जगन्नाथपुरी में जहाँ पे जो रसोई घर है उसके पीछे एक नाला है जहाँ से चावल का पानी भेजते हैं। वो चावल के पानी जो जाता था उस चावल के पानी को वो जो नाले में से लेके वो खाते थे। तो उस विरक्ति भाव से जब वो भक्ति करते थे, चैतन्य महाप्रभु बहुत प्रसन्न हुए, क्योंकि उस भाव को, विरक्त भाव को देख के भगवान प्रसन्न होते हैं। तो अकिंचन भक्त गरीबी होता है ऐसा नहीं। राजा अम्बरीश भी अकिंचन भक्त थे। और राजा अम्बरीश पूरे राज्य के स्वामी थे, उनके पास सब कुछ था, उनके पास सब थे, लेकिन हर वस्तु को वो भगवान की सेवा में, भागवत में प्रमा-, प्रमाण आता है कि वो अपनी आंखों को सिर्फ और सिर्फ भगवान के दर्शन में लगाते थे, कानों को कृष्ण कथा में लगाते थे, नाक को हमेशा भगवान के फूल और तुलसी सूंघने में लगाते थे, अपनी जीवा को अम्बरीश महाराज भगवान का प्रसाद लेने में और भगवान की कथा कीर्तन में लगाते थे, अपने पैरों को भगवान के मंदिरों में और भक्तों के पास जाने के लिए और अपने हाथों को भक्तों की सेवा और भगवान की सेवा में लगाते थे। राजा होने के बाद भी वो अपनी संपूर्ण इंद्रियों को भगवान की सेवा, और इसका एक श्लोक आता है, ऋषिकेण ऋषिकेश सेवया भक्ति उच्यते। नारद जी बताते हैं अपनी समू-, संपूर्ण इंद्रियों को हाँ, सर्व उपाधि विनिर्मुक्त तत्पते तत्परेत्वेन निर्मलम ऋषिकेण ऋषिकेश सेवया भक्ति उच्यते, कि सभी उपाधियों से मुक्त हो जाता है और सर्व उपाधि विनिर्मुक्त तत्परेत्वेन निर्मलम, अपने मन में भगवान के नाम जप के द्वारा जब शुद्धि होती है और कोई भी उपाधि नहीं रहती और एक ही उपाधि उसके पास रहती है कि मैं भगवान का दास हूँ और भगवान मेरे स्वामी हैं और मैं सभी भक्तों का दास का दास का दास हूँ। ये वास्तविक मद है, ये वास्तविक स्थिति है जीव की। तो अम्बरीश महाराज इस स्थिति में रहते थे कि सब संपत्ति, जितने भी अपने शरीर के एक एक अंग स्पष्ट रूप से भगवान की सेवा, और ऐसे को भी हम अकिंचन कहते हैं, क्योंकि कुछ भी अपने लिए नहीं रखते थे, भगवान के लिए दे देते थे। गोपाल कृष्ण गोस्वामी महाराज हमारे परंपरा में आते हैं, प्रभुपाद के शिष्य है, लाडले शिष्य। वो जब एमबीए कर रहे थे और पहली बार जब प्रभुपाद को मिले थे, अपनी पूरी की पूरी आवक, अपनी सैलरी वो पूरे के पूरे प्रभुपाद को दे देते थे। प्रभुपाद आपको जो करना है वो कीजिए। और इस समर्पण भाव को देखकर कहे कि आप अवश्य भक्ति में आगे बढ़ोगे और प्रभुपाद की बहुत विशेष कृपा प्राप्त होगी। तो अकिंचन का ये अर्थ नहीं कि भौतिक संपत्ति नहीं है। आप कोलावेचा श्रीधर की कथा सुनो, महाराज प्रताप रुद्र की कथा। कोलावेचा श्रीधर वो छोटा सा काम करता था चैतन्य महाप्रभु की लीला में, केले के पत्ते बेचता था। उसे दस पैसे की आवक होती थी। वो दस पैसे की आवक में उसके पास भी कुछ बचता नहीं था, लेकिन वो दस पैसे की आवक में भी पांच पैसे निकाल के गंगा जी की सेवा में लगा देता था। इस भाव को देखकर चैतन्य महाप्रभु हमेशा प्रसन्न रह के उनसे एक मित्र की तरह उनसे भाव ताल करते थे और कहते थे कि तुम तो ज़्यादा चोर हो, तुम तो ज़्यादा लगाते हो, मेरे को इससे और सस्ता दो। लेकिन हमेशा रसाकसी होती रहती थी। और कोलावेचा श्रीधर वहाँ पे अपना जीवन, उनके घर में कुछ भी नहीं था। और वहां ही प्रताप रुद्र जगन्नाथपुरी में भले वो राज्य के सिंहासन में ले थे, लेकिन वो भी अकिंचन भक्त थे। क्यों कि वो जब चैतन्य महाप्रभु को मिलने नहीं दिया जा रहा था, चैतन्य महाप्रभु परीक्षा ले रहे थे कि भाई ये सन्या, ये राजा लोग हैं, मैं सन्यासी हूँ, मेरा क्या राजा से काम। वो अपने मद मंद में रहते हैं। और जब सार्वभौम भट्टाचार्य और नित्य ये इन्होंने कहा कि चैतन्य महाप्रभु नहीं मिलेंगे, उनका हृदय टूट गया।
और उन्होंने बोला कि अगर मुझे चैतन्य महाप्रभु का दर्शन नहीं होती, उनकी सेवा नहीं होती, तो मेरा ये राज्य, ये धन, ये मान किस काम का है? इससे अच्छा है कि मैं अपना शरीर त्याग दूं। और जब ये बात, ये भाव देखे, तब नित्यानंद महाप्रभु और सार्वभौम भट्टाचार्य ने सोचा कि अभी मिलन का समय हो गया है, और भगवान से प्रार्थना की और फिर रथ यात्रा में उनका मिलन करवाया। तो ये अकिंचन गोचर का मतलब ये है कि उसे वास्तविक भौतिक वस्तुओं से अभी आसक्ति नहीं है। अकिंचन, उसे अभी आसक्ति है तो एक ऊंची वस्तु से, वो है भगवान की भक्ति, भगवान की सेवा, गुरु की सेवा, परंपरा की सेवा, उससे उसकी आसक्ति हो गई। और चैत कुंती माता यहाँ पे बताती है कि जो इस भाव वाला है, अकिंचन भक्त है, वो ही आपको जान पाता है। भगवान भगवत गीता में भग-, बताते हैं, भक्त्या माम अभिजानाति, भक्त ही मुझे वास्तव में भक्ति के द्वारा जान पा सकता है। चौथे अध्याय में भी अर्जुन को यही कहा है कि ये गीता बहुत बड़ा रहस्य है, इसे आप नहीं समझ पाएंगे, इसके वही समझ पाएंगे अर्जुन, क्योंकि तुम मेरे मित्र और तुम मेरे भक्त हो, इसीलिए ये ब-, गीता को समझ पाओगे, नहीं तो ये दिव्य रहस्य है। तो अगर हमें जीवन को समझना है और अपने आप को समझना है और भगवान को समझना है, तो हमें अकिंचन गोचर होना पड़ेगा। अकिंचन गोचर का कार्य क्या रहता है कि अकिंचन, उसको अभी भौतिक वस्तु से आसक्ति नहीं, और गोचर का अर्थ है कि वो केंद्रित करता है अपने कार्यों को भगवान के ऊपर, उसका और कोई कार्य नहीं रहता, भगवान की प्रसन्नता के लिए कार्य करते रहता है। तो इस श्लोक को आज हम यहाँ पे समाप्त करते हैं और इसका सार लेने का प्रयास करते हैं, जो कुंती माता बताना चाहती है कि जन्म, ऐश्वर्य, श्रुति, श्री भी ये हमारे मद को बढ़ाती है, और जब इस मद के कारण हम, हम कभी भी भगवान और भगवान की भक्ति को और जीवन के उद्देश्य को पूरा नहीं कर पाएंगे। हाँ, लेकिन अगर ये सब होते हुए भी हम अकिंचन रूप से अपना जीवन जिए कि उसमें आसक्ति नहीं, उस वस्तु को हम भगवान की सेवा में उपयोग करें, गुरु, साधु और शास्त्र के मार्गदर्शन के अनुसार, तब जाके हमारा जीवन सफल होगा। इसीलिए हमें मंदिर जाना होगा, इसीलिए हमें भागवत गीता का पाठ करना होगा, इसके लिए हमें रोज़ जप करने होंगे नियम से, कम से कम सोलह माला, चार नियमों का बराबर पालन करना होगा, तब जाके हमारा जीवन सफल होगा और कुछ ना कुछ बोलते हैं मीनिंगफुल सर्विस। कुछ ऐसी सेवा करनी होगी जिससे गुरु और वैष्णव प्रसन्न हो गए। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। श्रील प्रभुपाद की जय।